उत्तर प्रदेश में 4.25 साल पहले सत्ता गंवाने वाले सपा पार्टी के प्रमुख अखिलेश यादव अपनी गद्दी बचाने के लिए बेताब हैं। सपा की रणनीति इस चुनावों में कुछ अलग होगी। सूबे तमाम छोटे दलों के साथ मिलकर 2022 के चुनावी मैदान में उतरने की प्लानिंग बना रही है। उसने ये साफ कर दिया है कि वो किसी भी बड़ी पार्टी के साथ गठबंधन नहीं करेगी। इसी कड़ी में अखिलेश यादव ने अपने चाचा शिवपाल यादव की पार्टी प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन करने का ऐलान किया है, जबकि इससे पहले वह अपने चाचा को एडजस्ट करने और पार्टी के विलय का प्रस्ताव दे रहे थे, जिस पर शिवपाल राजी नहीं थे। ऐसे में माना जा रहा है कि सियासी नफा नुकसान को देखते हुए अखिलेश ने शिवपाल के साथ मिलकर चुनाव लड़ने का मन बनाया है। आपको बता दें कि इंटरव्यू के दौरान अखिलेश यादव ने कहा था कि शिवपाल यादव की जसवंत नगर सीट पर सपा चुनाव नहीं लड़ेगी, यानी कि यहां से साफ हो गया था कि अखिलेश ने शिवपाल यादव से दोस्ती का हाथ आगे बढ़ाया था। आपको बता दें कि जब पंचायत चुनाव में चाचा भतीजे करीब आए थे तो चुनावों में कमाल देखने को मिला था। बीजेपी को मुंह की खानी पड़ी थी। यह राजनीति कुछ अलग तरह से हुई। दरअसल त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में इटावा में यादव परिवार की प्रतिष्ठा बचाने के लिए अखिलेश यादव और उनके चाचा शिवपाल यादव ने अघोषित रूप से तालमेल कर लिया था। बीजेपी ने सपा के गढ़ इटावा जिले की सभी 24 जिला पंचायत सदस्य की सीटों पर अपने प्रत्याशी उतारे थे। सांसद से लेकर विधायक तक ने यहां प्रचार प्रसार किया था और पूरा जोर लगाया था। लेकिन शिवपाल अखिलेश के अंदरूनी गठजोड़ के चलते बीजेपी यहां महज एक सीट जीत सकी। तो अब देखने वाली बात ये होगी कि आगामी चुनावों में चाचा भतीजे की जोड़ी कुछ कमाल कर पाएगी, जैसा कि उन्होंने पंचायत चुनाव में कर दिखाया था, या फिर उनके हाथ निराशा लगेगी। इसका जवाब तो आपको और हमको 2022 में ही मिलेगा।